Hi guys welcome to my channel once again. So friends market में ओप्पो कंपनी अपने एक और लो प्राइस 5G smartphone को लेकर आ रही है। जी हाँ दोस्तों, अब ओप्पो कंपनी जल्द ही अपने नए स्मार्टफोन Oppo A58 5G को लेकर आ रही है। दोस्तों, यह कंपनी का एक बढ़िया और अच्छा लो प्राइस 5G smartphone होने वाला है, जिसके अंदर आपको ठीक ठाक फीचर्स देखने को मिल जाएंगे और इस स्मार्टफोन को कंपनी मार्केट में पंद्रह से सत्रह हजार रुपए के आसपास लॉन्च करेगी। तो दोस्तों, अब इस स्मार्टफोन को लेकर लगभग सभी कंफर्म स्पेसिफिकेशन और इस स्मार्टफोन की ऑफिशियली पिक्चर्स सामने आ चुकी है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको ओप्पो कंपनी के इसी अपकमिंग स्मार्टफोन के बारे में फुल डिटेल देने वाले हैं। तो दोस्तों, यदि आप भी ओप्पो कंपनी के फैन हैं और आप एक बढ़िया ओप्पो कंपनी का लो प्राइस 5G smartphone खरीदना चाहते हैं तो दोस्तों बने रहिए आप इस वीडियो में एंड तक। और यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करेंगे इस स्मार्टफोन के लुक और इसके डिजाइन के साथ। तो दोस्तों, इस स्मार्टफोन के बैक पैनल के ऊपर आपको company dual rear camera sensor देने वाली है और इसके अंदर आपको वाटर ड्रॉप नॉच डिस्प्ले देखने को मिल जाएगी, जो कि फ्लैट डिस्प्ले के साथ आएगा। तो दोस्तों, लुक और डिजाइन के मामले में स्मार्टफोन बढ़िया है। बाकी दोस्तों, अगर इसके फीचर्स के बारे में बात की जाए तो दोस्तों, इस स्मार्टफोन के अंदर आपको कंपनी छह पॉइंट छप्पन इंच की H D water drop notch display provide कराने वाली है, जो कि सोलह सौ गुणा सात सौ बीस पिक्सल के रेजोल्यूशन के साथ आएगी और इसका एस्पेक्ट रेशियो बीस अनुपात नौ होगा। तो दोस्तों, डिस्प्ले के मामले में स्मार्टफोन बढ़िया रहेगा। इसके अंदर आपको फुल साइज की बड़ी डिस्प्ले देखने को मिलेगी। हालांकि दोस्तों, इस स्मार्टफोन के अंदर आपको फुल एच डी पैनल देखने को नहीं मिलेगा। कैमरा सेंसर के बारे में बात की जाए तो दोस्तों, इस स्मार्टफोन के अंदर आपको ड्यूअल रियर कैमरा सेंसर देखने को मिल जाएंगे, जिसमें आपको इसके बैक पैनल के ऊपर 50 मेगापिक्सल और 2 मेगापिक्सल का रियर कैमरा और 8 मेगापिक्सल का फ्रंट सेल्फी कैमरा देखने को मिलेगा। तो दोस्तों, रियर कैमरा सेंसर के मामले में तो यह स्मार्टफोन ठीक ठाक रहेगा। इसके अंदर आपको 50 मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा सेंसर देखने को मिलेगा, लेकिन दोस्तों इसके अंदर आपको सेल्फी कैमरा इतना ज्यादा बढ़िया देखने को नहीं मिलेगा। हालांकि दोस्तों, जिस प्राइस सेगमेंट में स्मार्टफोन को कंपनी मार्केट में उतारने वाली है उसके हिसाब से इसके अंदर आपको कंपनी ठीक ठाक कैमरा सेंसर देने वाली है। और दोस्तों, अगर बात की जाए स्मार्टफोन के वेरिएंट के बारे में तो दोस्तों मार्केट में स्मार्टफोन को कंपनी चार जीबी, छह जीबी और आठ जीबी रैम के वेरिएंट में उतारने वाली है, जिसके साथ आपको एक सौ अट्ठाईस जीबी और दो सौ छप्पन जीबी का इंटरनल स्टोरेज देखने को मिलेगा। तो दोस्तों, मार्केट में स्मार्टफोन को कंपनी कई वेरिएंट में उतारने वाली है। और दोस्तों, अगर बात की जाए स्मार्टफोन के प्रोसेसर के बारे में तो दोस्तों इस स्मार्टफोन के अंदर आपको कंपनी अब की बार भी मीडियाटेक का ही चिपसेट देने वाली है। जी हाँ दोस्तों, इस स्मार्टफोन के अंदर आपको कंपनी ओक्टा कोर प्रोसेसर के साथ मीडियाटेक डायमेंसिटी 700 का चिपसेट देने वाली है और यह मोबाइल एंड्रॉइड 12 ऑपरेटिंग सिस्टम के ऊपर काम करेगा। और ग्राफिकली इस मोबाइल के अंदर आपको माली जी फिफ्टी सेवन का जीपीयू भी देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों, इस स्मार्टफोन के अंदर आपको अब की बार कंपनी मीडियाटेक का ही एक बढ़िया चिपसेट प्रोवाइड कराने वाली है, जो कि आपको ज्यादातर लो प्राइस स्मार्टफोन में देखने को मिलता है। यह चिपसेट कंपनी का एक बढ़िया चिपसेट है, जो कि ड्यूअल फाइव जी कनेक्टिविटी के सपोर्ट के साथ आता है। और अगर इसकी बैटरी के बारे में बात करें तो दोस्तों, इस स्मार्टफोन के अंदर आपको कंपनी 33 वाट के फास्ट चार्जिंग सपोर्ट वाली पाँच हज़ार एम एच की पावरफुल बैटरी भी प्रोवाइड कराने वाली है। तो दोस्तों, इस स्मार्टफोन के अंदर आपको पावरफुल पाँच हज़ार एम एच की बैटरी देखने को मिलेगी जिससे दोस्तों यह स्मार्टफोन आपको बढ़िया और अच्छा लॉन्ग पावर बैकअप देने वाला है। और दोस्तों अगर इसकी कनेक्टिविटी फीचर्स के बारे में बात करें तो दोस्तों स्मार्टफोन के अंदर आपको three point five M M audio jack, U S B type C port, Bluetooth, WiFi जैसे कनेक्टिविटी फीचर्स भी देखने को मिल जाएंगे। और इसके अंदर आपको पावर बटन के ऊपर ही फिंगरप्रिंट स्कैनर का भी फीचर मिल जाएगा। तो दोस्तों इस स्मार्टफोन के अंदर आपको लगभग सभी बढ़िया ही फीचर्स मिलने वाले हैं। यह स्मार्टफोन कंपनी का एक बढ़िया स्मार्टफोन होने वाला है जिसको कंपनी कुछ ही दिनों में इंडियन मार्केट में उतारने वाली है। बाकी दोस्तों अगर इसके प्राइस के बारे में बात की जाए तो दोस्तों जैसा कि हमने आपको इस वीडियो की शुरुआत में बताया, इस स्मार्टफोन का प्राइस इंडियन मार्केट के हिसाब से पंद्रह से सत्रह हजार रुपये के आसपास होने वाला है। तो दोस्तों आपको यह स्मार्टफोन कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स से कमेंट करके जरूर बताएं और यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।